तो मैं भाजपाईयों को कहना चाहता हूँ रे भाजपावालों ये राहूल गांधी हैं इंद्रा गांधी के परिवार से आते हैं राजीव गांधी के बेटा हैं आतंकवादी से नहीं डरे तुम तो वैसे भी माफि मागने वाले लोग हो भाई तो वैसे भी माफी मागने वाले लोग हो भाई पुलीस अगर बिपक्च को डिटेन ना करे, हिरासत में न डाले पुलीस अगर बिपक्च को जेल में डाले ED अगर बिपक्च के नेताओं को परेशान न करे CBI आपके घर पे रेट ना मारे income tracks का छहापा ना मारे तो समझे आप देश के लिए लर नहीं रहे हैं और हम डिली पुलिस को धन्निवाद देना चाहते हैं कि हम देश की चंता के लिए लर रहे हैं और आपकी एक-एक परेसानी को जेलने के लिए तैयार हैं लेकिन एक बात हम दिल्ली पुलिस के सिपाहियों को जरूर कहना चाहते हैं आप आते हैं गरीब परिवार से आप जो हमारे उपर डंडा चला रहे हैं आप अपने ही भविस्पे और अपने ही मुद्दों के उपर डंडा चला रहे हैं इस बात को याद रखिएगा इस बात को याद रखिएगा और रिकॉर्ड तो करते ही आप लोग बहियां सा रिकॉर्ड करके अग्री मंतरी को सुना दीजिएगा इस बात को याद रखिएगा कि DCP सहाब प्रमोट हो करके चले जाएंगे DCP बन जाएंगे लेकिन जो आज इस देश की आर्मी के साथ हो रहा है वो बात किसी दिन किसी भी पुलिस के साथ हो सकता है इस बात को याद रखिएगा इस बात को याद रखिएगा कि आज जिस तरीके से देश के लिए जो सम्मान की बात है जो सर्वोच बलिदान की बात है अगर उनकी नौकरी को ठेके पे किया जा रहा है तो कल आपकी नौकरी को भी ठेके पे किया जा सकता है लेकिन ये जो सत्याग्रह है, जंतर मंतर पे जो सत्याग्रह हो रहा है, इस सत्याग्रह का मूल कारण यह भी है, कि हम सिर्फ अपने नेता को नहीं बचाना चाहते हैं, मीडिया वालों, मैं आप से खास करके कहना चाहता हूं, हम अपने नेता को नहीं बचाना चाहते हैं, एक सरकार को कहते हैं साहेब हर चीज का एक मंतर नहीं होता है बीजेपी चाहती है कि हर नेता पर एक ही जनतर का इस्तेमाल कर ले तुमसे क्या डिरेंगे यार E.D.W.D. से डर नहीं लगता है E.D. से हम अपने नेता को नहीं बचाना चाहते हैं हम बस इस देश की जनता को बताना चाहते हैं कि E.D. इनके घर पे इसलिए आया है कि मोदी जी को कोई साधू बता दिया है कि विपक्च के सारे नेताओं पर एक ही केपसूल इस्तेमाल किजि आएगी कॉंग्रेस के कार्करता डर जाएंगे और चूप हो करके बैठ जाएंगे कि देखो देखो इसके नेता के ऊपर E.D. आ गया है तो कार्करता को कौन पूछता है कॉंग्रेस पार्टी के अंदर इस बात क्या जज़वा है कि अगर हम देश को अंग्रेजों से आजाद करा सकते हैं तो इस देश को अंग्रेजों के चापलूसों से भी मुक्त कराएंगे इस बात को याद रखिएगा इस बात को याद रखिएगा कि आपने देश के साथ जो खिलवार किया है उस खिलवार के खिलाफ है हम उस खिलवार के खिलाफ क्यों है हम कि आपने इस देश को सपना दिखा करके, आपने इस देष के लोगों को उम्मीद जगा करके उनके साथ धोखा किया है, ये हम नहीं बोले थे, सुस शिरी आट स्री मानिया प्रधानमंत्री जी बोले थे, कि हर साल दो करोन नौकरी दी जाएगी, क्या अकिन बारी आगी इस बात को याद रखिएगा अरे हमारे लिए क्या है जब तक जेल में चनार रहेगा आना-जाना लगा रहेगा हमको कोई दिक्कत नहीं है लेकिन बारी सब की आयेगी इस बात को याद रखिएगा कहे थे ना मोदी जी कि हर साल दो करोड halves एसी कार देंगें बोले यह दो натुए बोले थे आप कंग्रस के कार्टा है थोड़ी के दर जाये दाने इसारा में कि अंगाई कम होगी अगया कि liaison अपन lequel फस्तों आए लाकी बाजपा का निता इमानदार है कैलास बिजय बर्गिया को धन्यवाद देना चाहिए कम से कम उसने इस देश के नोजवानों की संका दूर कर दी उन्होंने बता दिया बाजपा की नई योजना है तैयार बाजपा ओफिस में सभी नोजवान बनेंगे चोकीदार यही योजना है ना लेकिन मैं कहता हूँ बिजय बर्गिया जी आपका बेटा बल्ला भूद बढ़िया चलाता है अपसवत पर बैट चला रहा था उसको बीजपी ऑफिस में क्यों नहीं सिकुरिटी गार्ड बना देते हैं मंत्री का बेटा बनेगा सेक्रेटरी मंत्री का बेटा बनेग कि जब मोदी जी बोल रहे हैं तो सची बोलेंगे मोदी जी की हर बात को मान लिया देश के लोगों ने मोदी जी ने कहा दीपक जलाओ तो देश ने दीपक जलाया मोदी जी ने कहा बत्ती बुझाओ तो देश ने बत्ती बुझाया मोदी जी ने कहा थाली बजाओ तो स्थिती पे मुखड ओकर के हमारे नेता बोलते हैं इस बात का हमको गधार है कि सरकार के सामने बिना झुके कोई लडता है और करके तो उसका नाम राहुल गंधी है उसको डराना चाहते हैं उसको जुकाना चाहते हैं अरे आप कहते हैं मोध complete the D मुदी जी के समर्थन में लोग कहते हैं मैं भी चोकीदार ये चोकीदार नहीं है ये देश के ठेकेदार है और ये देश के ठेकेदार कैसे हैं क्योंकि इस देश के लोगों का उनके भविश्च को ये ठेके पे कर देना चाहते हैं ये जो अगनीपत्य योजना है इसकी मोटी मोटी बात आप समझ लीजिए मैं बड़े ध्यान से सारा प्रेस कॉंफरेंस सुन रहा हूं प्रेस कॉंफरेंस में सरकार जिलेवी की तरह गोल गोल कर रही है हर चीज को सब कुछ बोल रही है सब फाइदा गिना रही है हो सकता है कि कोई भाजपा का मंत्री ये भी आकर के कह कि अगनीपत योजना में सामिल होने के बाद आपका बाल नहीं गिड़ेगा जिस तरीके से उसके फाइदे गिनाये जा रहे हैं लेकिन असली बात नहीं बताया जा रहा है एक सिंपल सवाल है सरकार को इस बात का जवाब देश के नौजवानों को देना चाहिए क्या सिंप सिंपल बात है पहले आर्मी में हर साल 75,000 कम से कम लोग बहाल होते थे बाद में बीजेपी ने इसको घटा करके 50,000 कर दिया और पिछले दो साल में अब 30 साल है 50,000 लोगों को भी की भी भरती नहीं की गई बहाना क्या दिया गया बहाना दिया गया कि कोरोना था इसलिए भर बहाली नहीं किये हाई मोदी जी कोरोना था तो चुनाव लर लिये बंगाल में जाकर के दीदी ओ दीदी कर लिये सब जगा चुना हो गया उत्तर प्रदेश का चुना हो गया बुल्डोजर बाबा आगे लेकिन आर्मी की भरती नहीं हुई यह बैमानी है कि नहीं है कर रहे हैं देरلاख भाली ये करेंगे की नहीं करेंगे इसनय नहीं बता रहे हैं ऊपर से एक नया योजणा लेकर के आ गये हैं तो एक न छोटा सा कहानी अमको याद आ रहा है बच्चा बहुत जोर जोर से रो रहा था कहा मम्मी दूध पिला दो दूध पिला दो मम्मी उसको उठा करके अल्वीरा पे बिठा दी बच्चा मम्मी को यह नहीं कहता है कि मम्मी दूध पिला दो बच्चा चिला चिला करके कह रहा है कि मम्मी अलवीरा से नीचे उतार दो नीचे उतार दो लोग मांग रहे थे हर साल दो करोर नोकरी इन्होंने हर साल दो करोर नोकरी नहीं दी उपर से एक नया योजना ले करके आ गए हैं पूरा का पूरा भाजपा के तंत्र को उसमें लगा दिये हैं कि आप बताईए कि अगनीपच के क्या फाइदे हैं अरे सिंपल सी बात है बिहार में एक कहावत है नहाया हुआ सरीर और खाया हुआ सरीर नहीं छुपता है जो चीज अच्छी होती है उसका फाइदा बताने का जरूरत नहीं होता है जो चीज में कोई खरावी होती है उसका खरावी छुपा करके आपके घर पे कोई समान बेचने के लिए आता होगा तो उस समान का सब कुछ अच्छा अच्छा ही बताता होगा आप ट्रेन में जब जाते होंगे बस में जाते होंगे तो जब जूसर बेचने वाला आता है तो एक संतरा से आपको एक गिलास जूस निकाल करके दिखाता है और वही जूसर जब आप घर पे ले करके जाईएगा तो आधा गिलास जूस भी आपको आपके घर में नहीं निकल यह जो बेचने की मानसिक्ता होती है इस बेचने की मानसिक्ता के खिलाप है यह सत्यागरह दो लोगों के बीच में है जावेदख्टन ने लिखा है जो आवाज धो एक जो इस देश को बेचना चाहता है वो देश के सरकार में बैठे हुए है एक वो आवाज है जो देश को बचाना चाहता है वो सरकों पर ख़ढा है, वो जंतर मंतर पर बैठा हुआ है, वो सत्यागरह कर रहा है और ये सत्यागरह हम इसलिए कर रहे हैं कि सरकार के जूट को हम समझ रहे हैं जूट क्या है इनका जूट है कि ये लोग पर्मानेंट बहाली को बंद करने जा रहे हैं पर्मानेंट बहालियां नहीं होगी अगर ये पर्मानेंट बहाली करना चाहते हैं तो सिर्फ सेंट्रल गवर्मेंट में 28 लाख पोस्ट खाली है ये पर्मानेंट बहाली बंद करके ठ थेका करन के फाइदे देश को समझा रहे हैं जब भी देश में कोई ठेका करन किया जाता है तो सिर्फ उसका फाइदा ही फाइदा बताया जाता है जब भी देश की कोई सार्वजनिक संपत्ति बेची जाती है तो उसका फाइदा ही फाइदा बताया जाता है लेकिन इस बात क तो क्या करेंगे जोती राधित सिंधिया, समझना है कि नहीं समझना है, आप हमको बताइए कि सरकारी रेलवे नहीं होना चाहिए, सरकारी पिये सेनल नहीं होना चाहिए, इनके हिसाब से सेना में नियमित नौकरी नहीं होनी चाहिए, जब सब कुछ सरकारी नहीं होना तो सरकारी परधान मंत्री लेकर के ढोल बजाएंगे, फिर सरकारी परधान मंत्री भी क्यों होना चाहिए, सरकारी संसद भी क्यों होना चाहिए, देश का मतलब होता है देश की राष्ट्रिय संपत्ति, देश का मतलब होता है देश की राष्ट्रिय सेना, देश का मतलब होता है जिस देश को नहरू मौला नाबुल कलाम आजाद ने बनाया है उस देश को बचाने की दा लडाई है कॉंग्रेस पार्टी को ले करके भाजपा लगातार प्रचार करती है कि अगर कॉंग्रेस किसी चीज का विरोध कर रहा है तो सही होगा तो आप बताइए हम भाजपा का बिरोध करते हैं देश के संबीधान का समर्थन करते हैं और उस संबीधान को हमने बनाया है कॉंग्रेस पार्टी ने बनाया है इसलिए कहाबत कही जाती है जाके पैर नफटे भिवाई झाल झाल